फर्स्ट आइफोन को एपल कमपनी ने नहीं बनाया था बलकि कैलिफोर्णिया की एक इन्फोगियर नाम की कमपनी ने 1998 में इंट्रेडियूस किया था ओवियसली ये स्टीव जॉब्स की आइफोन जितने एडवांस नहीं था पर उस समय वैसे फोन्स नहीं हुआ करते थे फिर year 2000 में सिस्को कमपनी ने इन्फोगियर को खरीद लिया और 2006 में सिस्को ने ये नाम यूज किया अपने न्यू टेलिफोन के लिए जिसका नाम था लिंक्सिस आइफोन जब 2007 में स्टीब जॉब्स ने एपल का फर्स आइफोन लांच किया तो सिस्को कमपनी ने एपल पे ट्रेडमार्क इन फ्रिग्मेंट का केज डाल दिया लेकिन फिर एपल और सिस्को ने डिसाइड किया कि वो दोनों ही आइफोन का नाम यूज कर सकते हैं लेकिन उसके बाद सिस्को कमपनी का कोई आइफोन लांच ही नहीं हुआ और कभी होगा भी नहीं क्योंकि अब आइफोन आइपल का प्रोडक्ट हो चुका है